सबसे पहले जाने बसंत पंचमी की तारीख और शुभ मुहूर्त। दोस्तों, ऐसे में उदया तिथि के अनुसार इस साल बसंत पंचमी का त्यौहार 14 फरवरी को मनाया जाएगा। बसंत पंचमी पूजा का शुभ मुहूर्त 14 फरवरी को सुबह सात बजकर एक मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर पैंतीस मिनट तक रहेगा। दोस्तों, ऐतिहासिक रूप से बसंत की शुरुआत को चिन्हित करने के लिए बसंत पंचमी मनाई जाती है। अन्य जगहों पर इसे बसंत त्योहार के रूप में मनाते हैं और खेतों में चमकीले पीले सरसों के फूलों का अनुकरण करते हुए पीले रंग के कपड़े पहनकर इसे खुशी से मनाते हैं। दोस्तों, यदि विद्यार्थी का मन पढ़ाई में नहीं लगता है तो उन्हें माँ सरस्वती के मूल मंत्र का जाप करवाएँ। दोस्तों, इस बार बसंत पंचमी चौदह तारीख को पड़ रही है। बसंत पंचमी का दिन विद्या, ज्ञान, संगीत और कला की देवी माँ सरस्वती को समर्पित है। इस दिन माँ सरस्वती की पूजा पूरे विधि विधान से की जाती है। दोस्तों, बसंत पंचमी का दिन छात्रों के लिए बेहद खास माना जाता है। इस दिन स्कूलों में विशेष पूजा का आयोजन किया जाता है और माँ सरस्वती की पूजा से छात्रों को ज्ञान और विद्या की प्राप्ति होती है। वहीं जिन छात्रों का मन पढ़ाई में नहीं लगता है, वे ध्यान केंद्रित नहीं कर पाते हैं, उन्हें बसंत पंचमी के दिन विशेष उपाय करना चाहिए। दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार बसंत पंचमी के दिन किए गए इन उपायों से माँ सरस्वती प्रसन्न होती हैं और विद्या, ज्ञान, संगीत और कला का आशीर्वाद देती हैं। आइए जानते हैं उन उपायों के बारे में। यदि आपके बच्चे का मन पढ़ाई में नहीं लगता है तो बसंत पंचमी के दिन बच्चे के हाथ से माँ सरस्वती को पीले फल अर्पित करवाएँ। ऐसा करने से बच्चे का मन पढ़ाई में लगने लगेगा। इसके अलावा माता सरस्वती का एक चित्र बच्चे के स्टडी रूम में स्टडी टेबल के पास ज़रूर लगवाएँ। बस दोस्तों, मिलती हूँ अगली वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। आगे कुछ नया लेकर आऊँगी, तब तक के लिए धन्यवाद।